आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Jhansi Medical college में एक बहुत ही दर्दनाक हादसा हुआ। आपको पता है कि Jhansi Medical college Bundelkhand के एरिया का सबसे बड़ा मेडिकल कॉलेज है। यहाँ पे एनआईसीयू वार्ड में, जो नवजात शिशु वार्ड है, दस, कम से कम दस बच्चे जल के मर गए। हो सकता है आगे आंकड़ा बढ़ भी जाए। सत्तर बच्चे थे यहाँ पे, दस बच्चे नवजात बच्चे जल के मर गए। एक परिवार ये कह रहा था कि उसने अभी अभी बच्चे को जन्म दिया और माँ कहती है कि मुझे मेरे बच्चे को दिखा दो, बस एक बार चेहरा उसका दिखा दो, और वहीं बेहोश हो गई। एक परिवार ये कह रहा था कि मैंने अभी अपने बच्चे को जन्म दिया, संजना करके नाम था माँ का, और अब वो जल गया है, वो रहा नहीं। बच्चा जिसकी जान, मतलब आपकी जान बच्चे में, वो कहते हैं ना कि राजा की जान तोते में है, वैसे ही जब बच्चा होता है नौ महीने माँ पेट में रखती है तो आपकी जान उसमें बसती है, आपकी जिंदगी वो हो जाता है। लेकिन हालात ये हैं कि कोई यहां बचा नहीं। सत्तर के करीब बच्चे थे जिसमें दस झुलस के मर गए, जिनकी जान चली गई। तुरंत यहां पे जो फायर सिक्योरिटी है वो आई और यहां कांच तोड़ के बच्चों को बचाया भी गया, सैंतीस अड़तीस बच्चों को बचाया गया। लेकिन यह हादसा रुक सकता था, मैं बताऊंगा कैसे। और सबसे बड़ी बात यह है कि यहां जो बच्चे हैं, मतलब देखिए ये कॉलेज जो है, अब ये बहुत बड़ी बात आ जाती है कि क्या सरकारी जो अस्पताल है उनके यही हाल है, यही हाल है। हम टैक्स दे रहे हैं, मर रहे हैं टैक्स दे दे के, हमको क्या फैसिलिटी मिल रही है? आप ये बात बताइए। टैक्स देने में तो सरकार ये बढ़ा दो वो बढ़ा दो, और फैसिलिटी के नाम पे जीरो है ना। ना सरकारी अस्पताल ना सरकारी स्कूल, जिसकी वजह से प्राइवेट अस्पताल और प्राइवेट स्कूल मनचाही फीस बढ़ा रहे हैं, लूट रहे हैं। वो कौन जिम्मेदारी लेगा? मुआवजा दे दिया, दस लाख रुपए का मुआवजा दिया है परिवार को, जो घायल उनको पचास हजार। योगी आदित्यनाथ कह रहे हैं सख्त कार्रवाई होगी। लेकिन ये किसी से बात छुपी नहीं है कि अगर सरकारी हॉस्पिटल अच्छे नहीं है तो भ्रष्टाचार भयानक बढ़ेगा। ये सिंपल इकोनॉमिक्स है और यही हो रहा है। अब यहां पे योगी आदित्यनाथ कह रहे हैं कि सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। तुरंत यहां पे डीआईजी से लेकर हेल्थ मिनिस्टर ब्रजेश पाठक, हर कोई यहां पे आया। उसके बाद जांच की पूरी, और फिर यहां पे बोला गया कि तीन स्तरीय जांच होगी। सबसे पहले तो हेल्थ विभाग करेगा, स्वास्थ्य विभाग करेगा, फिर पुलिस करेगी, फिर मजिस्ट्रेट करेगी। चौबीस घंटे के अंदर अंदर रिपोर्ट आ जाएगी और जो भी जो भी इसमें शामिल है, जिस आ, उसको बख्शा नहीं जाएगा। अब आप एक बात बताइए, यहाँ पे साढ़े दस बजे के करीब रात में ये हादसा हुआ। कहते हैं कि जो कंस्ट्रक्टर, ऑक्सीजन का कंस्ट्रक्टर, उसमें स्पार्किंग हुई और क्योंकि ऑक्सीजन ने आग पकड़ ली बहुत तेज और भयानक ब्लास्ट हुआ, अलार्म नहीं बचा, अलार्म बजा नहीं। एक कह रहे शॉर्ट शॉर्ट सर्किट हुआ। अगर अलार्म बजता, क्योंकि जैसे ही फायर हल्का सा होता है ना, स्मोक भी निकलता है तो अलार्म बज जाता है, नहीं बजा। तो ये बताता है कि सरकारी हॉस्पिटल में जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो किस, और सबको सबने देखा है यार इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है। तो ये सरकार को समझना चाहिए। मेन रीजन ये है। अभी जांच होगी, जांच में बात सामने आएगी, लेकिन जो इतनी जानें गई हैं उनका जिम्मेदार कौन? तीन पांच छह दिन बाद हम सब भूल जाएंगे, पटरी पे आ जाएगी अपनी जिंदगी, हम जीने लगेंगे। लेकिन जिनके बच्चे खोए हैं उनका क्या होगा? तो यहां मेरे ख्याल में सरकार को करना यह चाहिए कि जो फंडामेंटल प्रॉब्लम है उसी को खत्म करे ना। अब सरकारी हॉस्पिटल में जो जो भाई उसमें कितना टाइम लगता है, एक महीने के अंदर आप एक कमेटी बैठाओ, सरकारी हॉस्पिटल को जांचे, एक महीने के अंदर रिपोर्ट आ जाएगी, बता देंगे क्या क्या कमी है, उसको सुधार लीजिए। उसमें कितना टाइम लगता है। लेकिन वही आलसपना बड़ा है। अभी आपने यूपीपीएससी देखा, यूपीपीसीएस का हाल देखा, ऐसा लगता है कि सब नींद में रह के काम कर रहे हैं। तो ये नहीं होना चाहिए। ये बहुत ही दुखद हादसा है Jhansi Medical college, और ये वही बताता है कि सरकारी हॉस्पिटल पे आप कितना भरोसा कर सकते हो, राइट। बाकी कुछ भी और खबर होगी मैं आपको बताऊंगा, फिलहाल तो अभी यही अपडेट है। और ऐसे फायर इंसिडेंट होते रहते हैं, हम चुप रहते हैं। आपने दिल्ली में देखा जो कोचिंग बेसमेंट के अंदर पानी भर गया, कितने समय से चल रहा है। और मुझे तो समझ में नहीं आता एस्पायरेंट जा क्यों रहे हैं। अरे ऑनलाइन कर लो मेरे भाई, क्या मतलब है जाने का वहां पे। दिल्ली दिल्ली जाके पढ़ाई, मुझे समझ नहीं आ रहा है कि लोग दिल्ली में जाके पढ़ाई करते ही क्यों हैं, पता नहीं। एनीवे, दुखद हादसा है, जो होगा हम बताएंगे। बाकी आप हमारे कोर्स को अवेल कर सकते हैं, क्योंकि कल हम क्लासेस शुरू करेंगे। Thank you so much.